जय हिंद साथियों, स्वागत आप सभी का आपके अपने YouTube channel target with Ajeet में। तो साथियों, आज की इस क्लास में हम कवर करने वाले हैं उत्तर प्रदेश और अधीनस्थ सेवा विशेष चयन परीक्षा के कृषि के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन के बारे में, जो कि UPSSSC AGTA, FCI, Bihar coordinator, NSC इत्यादि एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। तो वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा, क्योंकि इस प्रीवियस ईयर क्वेश्चन से आप सभी के एग्जाम में बहुत सारे प्रश्न देखने को जरूर मिलेंगे। तो आइए देखते हैं। जैसे पहला है, नीलहरी शैवाल द्वारा निम्नलिखित में से किस फसल में नाइट्रोजन स्थिरीकरण किया जाता है। बात करें नाइट्रोजन स्थिरीकरण की और किससे, नीलहरी शैवाल के द्वारा। तो आप सभी को पता होगा कि धान की फसल में, इसमें धान की फसल में जो है कि नीलहरी शैवाल के द्वारा नाइट्रोजन फिक्सेशन किया जाता है। और एक पॉइंट और याद रखिएगा कि नीलहरी शैवाल जो होती है धान की फसल में 25 से 30 किलोग्राम नाइट्रोजन फिक्सेशन करती है। कि आप सभी के एग्जाम में क्वेश्चन पूछाता है, नीलहरी शैवाल के द्वारा धान की फसल में कितने किलोग्राम प्रति हेक्टेयर के हिसाब से नाइट्रोजन फिक्सेशन करता है, तो कितना, 25 से 30 किलोग्राम। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट है, पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फलों में परिपक्वता निम्न में से किस एक से बढ़ती है। इन चारों में से आपको बताना है कि किस एक हार्मोन्स के कारण जो कि फलों की मेच्योरिटी जो कि बढ़ती है। तो आप सभी को पता होगा कि इथिलीन से, किससे, इथिलीन से जो है कि फलों में परिपक्वता बढ़ती है। और फल जब परिपक्व होते हैं तो क्या होते हैं, धीरे धीरे पकते हैं। तो एक क्वेश्चन और भी यहाँ पे याद रखिएगा कि फलों को पकने में कौन सा हार्मोन उत्तरदायी होता है। तो कौन सा हार्मोन उत्तरदायी होता है, इथिलीन। कौन सा हार्मोन, इथिलीन। फलों के परिपक्व करने में कौन सा हार्मोन, इथिलीन। फलों को पकाने में कौन सा हार्मोन यूज होता है, तो इथिलीन। दोनों का क्वेश्चन एक ही होगा, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूसा मेजेस्टी किसकी प्रजाति है। बात करें पूसा मेजेस्टी की, तो याद रखिएगा पूसा मेजेस्टी जो है कि पपीता की प्रजाति है। किसकी, पपीता की प्रजाति है पूसा मेजेस्टी, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम की सघन खेती के लिए उपयुक्त प्रजाति है। साथियों, इस क्वेश्चन को डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा, ये बहुत बार एग्जाम में पूछा जा रहा है कि आम की सघन खेती के लिए उपयुक्त प्रजाति कौन सी है। तो याद रखिएगा आम्रपाली है। कौन सी है, आम्रपाली है। साथियों, इस एक क्वेश्चन से आप तीन क्वेश्चन याद रखिएगा। कौन कौन, पहला तो आम की सघन खेती के लिए उपयुक्त प्रजाति कौन सी है, आम्रपाली है। और दूसरा क्वेश्चन ये पूछा जाता है, आम की आम्रपाली किस्म का जो कि रोपण कितने पर किया जाता है। तो स्पेसिंग याद रखिएगा 2.5 मीटर गुणे 2.5 मीटर। कितना होता है? 2.5 मीटर गुणे 2.5 मीटर की दूरी पर जो कि आम की आम्रपाली किस्म की सघन रोपण किया जाता है। और तीसरा क्वेश्चन ये है कि जो आम की आम्रपाली किस्म होती है वो किसका क्रॉस है? तो ये भी याद रखिएगा, आम्रपाली जो होती है दशहरी गुणे नीलम का क्रॉस है। किसका किसका क्रॉस है? दशहरी गुणे नीलम का। तो साथियों ये तीनों क्वेश्चन याद रखिएगा, तीनों में से एक तो हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम में पूछा ही जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, टमाटर की बीज दर ग्राम प्रति हेक्टेयर होती है। जो टमाटर का सीड रेट होता है वो कितना होता है? 400 से 500 ग्राम। कितना होता है? 400 से 500 ग्राम। और इसमें भी आपको दो क्वेश्चन याद रखना है। सिर्फ नॉर्मल सीड रेट पूछे टमाटर की तो 400 से 500 किलोग्राम, लेकिन जब संकर टमाटर का बीज दर पूछे तो कितना होता है? 100 से 150 ग्राम प्रति हेक्टेयर। कितना? 100 से 150 ग्राम प्रति हेक्टेयर। साथियों क्वेश्चन का लेवल आप सभी को देख के पता चल रहा होगा कि आप सभी के आने वाले एग्जीटी एग्जाम में इससे डायरेक्ट क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, क्योंकि मैंने सभी प्रैक्टिस सेट को देखा जिसमें ये सभी क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं, इससे बाहर कोई क्वेश्चन नहीं पूछा जा रहा है। तो साथियों वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट आप सभी को पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डेली आप सभी AGTA एस्पिरेंट्स के लिए ऐसे ही रिवीजन क्लास लेकर के आता रहता हूँ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सी सब्जी की फसल एक लिंगाश्रयी है? साथियों इस क्वेश्चन को भी डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा, क्योंकि ये भी लगभग सभी प्रैक्टिस सेट में पूछा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी सब्जी की फसल एक लिंगाश्रयी है। तो याद रखिएगा परवल। परवल को याद रखिएगा कि एक लिंगाश्रयी सब्जी है। मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, कई बार पूछा जा चुका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर्वाधिक पौधे किस विधि में लगाते हैं? साथियों इस क्वेश्चन की डबल स्टार मार्क कर लीजिएगा, ये भी दो तरह से क्वेश्चन पूछाता है। पहला, सर्वाधिक पौधे किस विधि में लगाते हैं? तो किस विधि में? षटकोण विधि में सर्वाधिक पौधे लगाते हैं। और दूसरा क्वेश्चन आपसे ये पूछाता है, किस विधि में जो है कि सबसे अधिक पौधों का सघन रोपण किया जाता है? तब भी क्वेश्चन का आंसर हमारा हो जाएगा षटकोण विधि में सबसे अधिक पौधों का सघन रोपण होता है। तो इन दोनों क्वेश्चन का आंसर सेम एक ही होगा, लेकिन पूछने का तरीका थोड़ा अलग होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन एक शीतोष्ण फल नहीं है? इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा एक शीतोष्ण फल नहीं है। तो आप सभी को पता होगा अन्नास। अन्नास जो है कि एक शीतोष्ण फल नहीं है और इसे जो कि एक झूठा फल माना जाता है। कौन सा? False fruit. देखिए आप सभी के एग्जाम में ट्रू फ्रूट और फॉल्स फ्रूट भी पूछा जाएगा, तो याद रखिएगा फॉल्स फ्रूट क्या होता है? एक झूठा फल होता है और कौन है? अन्नास है। तो अन्नास क्या है? एक झूठा फल है और शीतोष्ण फल नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मात्र चीनी परिरक्षण का काम करती है। मात्र जो कि चीनी परिरक्षण का काम करती है, किसमें करती है? मुरब्बा में। किसमें करती है? मुरब्बा में, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में सर्वाधिक क्षेत्र किस फल का है? इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि संपूर्ण भारत में सर्वाधिक जो क्षेत्रफल है वो किस फल का है? तो I hope इसका आंसर आप सभी को पता होगा कि तर किसका है, आम का है। संपूर्ण भारत में सर्वाधिक क्षेत्रफल आम की फल का है। देखिए क्षेत्रफल का प्रतिशत यदि पूछे तो याद रखिएगा 42.7%। संपूर्ण भारत में संपूर्ण फलों का 42.7% सिर्फ मैंगो है। क्या है? मैंगो है। नेक्स्ट क्वेश्चन है टू फोर डी क्या है? तो I hope इसका आंसर भी आप सभी को पता होगा कि टू फोर डी जो होता है खरपतवार नाशी है। टू फोर डी क्या है? खरपतवार नाशी है। लेकिन यहाँ पे एक पॉइंट और नोट कर लीजिएगा, जो टू फोर डी होता है वो जो है कि हार्मोन का भी काम करता है। कब? जब 20 पीपीएम से कम मात्रा पे उसका छिड़काव किया जाता है। तो ये भी पॉइंट नोट कर लीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सब्जी उत्पादन में विश्व में भारत का कौन सा स्थान है? जब बात आता है वेजिटेबल प्रोडक्शन में तो भारत का जो है कि दूसरा स्थान है। कौन सा स्थान है? दूसरा स्थान है। तो पहले स्थान पे कौन है? तो पहले स्थान पे चीन है, दूसरे स्थान पे भारत है और पहले स्थान पे चीन है। यदि फल उत्पादन में भी आए तभी जो है कि भारत दूसरे नंबर पे है और चीन पहले नंबर पे है। तो इसको भी याद रखिएगा, एग्जाम में पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेली बनाने के लिए कौन सा फल सर्वाधिक उपयुक्त है? साथियों मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये लगभग प्रैक्टिस सेट में पूछा जा रहा है कि जेली बनाने के लिए कौन सा फल सर्वाधिक उपयुक्त है। तो कौन सा फल सर्वाधिक उपयुक्त है? कौन सा? अमरूद है। कौन सा फल है? अमरूद है। क्यों? क्योंकि इसमें पेक्टिन की मात्रा अधिक पाई जाती है। देखिए यहाँ पे दो क्वेश्चन पूछा जा सकता है। कैसे? जेली बनाने के लिए कौन सी फसल सर्वाधिक उपयुक्त है? तो अमरूद हो जा रहा है। और अमरूद में क्या पाया जाता है? तो याद रखिएगा पेक्टिन पाया जाता है। अमरूद में क्या पाता है? पेक्टिन पाया जाता है, जिससे जेली अच्छी जमती है। तो याद रखिएगा ये सब उसके गुण हैं। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, मटर की रचना प्रजाति अवरोधी है। जो मटर की रचना वैरायटी है वो किसका अवरोधी है? तो किसका अवरोधी है? खर्रा व्याधि के लिए। मटर की जो रचना अवरोधी है वो खर्रा व्याधि के लिए अवरोधी प्रजाति है। और देखिए ये भी क्वेश्चन पूछाता है, मटर की इनमें से अवरोधी प्रजाति है कौन सा है? तो रचना। रचना को याद रखिएगा, ये भी क्वेश्चन पूछाता है कि इनमें से मटर की प्रजाति है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पूसा मुक्ता प्रमुख किस्म है। पूसा मुक्ता किसका प्रमुख किस्म है? तो याद रखिएगा पत्ता गोभी का। पूसा मुक्ता किसका प्रमुख किस्म है? पत्ता गोभी का। इसको साथियों याद करने का एक ट्रिक है, दिया है पूसा मुक्ता, पूसा और पात गोभी। यहाँ पे देखिए कोई भी अक्षर प से नहीं शुरू हुआ है, कोई भी नहीं प से शुरू हुआ है, लेकिन इसमें पात गोभी प से शुरू हुआ है और पूसा प से शुरू हुआ है। तो ऐसे इसको शायद आप रिलेट कर सकते हैं। हमारे हिसाब से तो ये ट्रिक बहुत ही अच्छा है कि पू से पूसा और प से पात गोभी। ऐसे यदि आप याद करेंगे तो एग्जाम में स्ट्राइक तो ज़रूर कर ही जाएगा। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, आम की आम्रपाली जाति के मातृप्रीत हैं। साथियों जो आम की आम्रपाली प्रजाति है ये काफ़ी मोस्ट इंपॉर्टेंट है और आप सभी के एग्जाम में हमको लग रहा है आम्रपाली से क्वेश्चन हंड्रेड परसेंट पूछा ही जाएगा। देखिए यहाँ भी क्वेश्चन पूछ दिया कि आम की आम्रपाली जाति के मातृप्रीत हैं कौन कौन से हैं, तो ये पूछ रहा है क्रॉस क्या है, आम की आम्रपाली प्रजाति का क्रॉस क्या है। तो अभी हमने आपको पिछले क्वेश्चन बताया है कि दशहरी गुड़े नीलम, दशहरी गुड़े नीलम जो है कि आम्रपाली जो है कि आम की प्रजाति का क्रॉस है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पपीते के गायोनोडाइसस प्रजाति में किस प्रकार के पौधे होते हैं? जो पपीते के गायोनोडाइसस प्रजाति होती है उसमें किस प्रकार के पौधे होते हैं? फेमस क्वेश्चन है, याद रखिएगा, मादा और उभयलिंगी। किस प्रकार के पौधे होते हैं? मादा होते हैं और उभयलिंगी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेल मीटर से ज्ञात किया जाता है। जो जेल मीटर होती है उसे क्या याद किया जाता है? पेक्टिन की मात्रा। क्या ज्ञात किया जाता है? पेक्टिन की मात्रा जेल मीटर से। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फ्लेंजर का उपयोग किया जाता है। साथियों एक नया टर्म है फ्लेंजर। फ्लेंजर का उपयोग किया जाता है किसके लिए किया जाता है? डिब्बा बंद करने के लिए। किसके लिए? डिब्बा बंद करने के लिए। इस क्वेश्चन को याद रखिएगा, ये न्यू क्वेश्चन है, आप सभी के एग्जाम में पूछा जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेलुलर पदार्थ से रहित चमकदार पेय जिसमें 25% फल रस तथा 30% कुल घुलनशील ठोस पदार्थ होता है वह कहलाता है, क्या कहलाता है? कार्डियल कहलाता है। सेलुलर पदार्थ से रहित चमकदार पेय पदार्थ जिसमें 25% फल रस तथा 30% कुल घुलनशील ठोस पदार्थ होता है उसे क्या कहते हैं? कार्डियल कहा जाता है। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एफपीओ के अनुसार जैम में न्यूनतम कुल घुलनशील ठोस पदार्थ होना चाहिए। किसके अनुसार? एफपीओ के अनुसार कितना होना चाहिए? 68% होना चाहिए। एफपीओ के अनुसार जैम में न्यूनतम कुल घुलनशील पदार्थ कितना होना चाहिए? 68% होना चाहिए। तो साथियों वीडियो की क्वालिटी और कंटेंट आप सभी को पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डेली आप सभी एजीटी एस्पिरेंट्स के लिए ऐसे ही रिवीजन क्लास लेकर के आता रहता हूँ।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, पोटेशियम मेटाबाइट सल्फाइट नहीं मिलाया जाता है। पोटेशियम मेटाबाइट सल्फाइट नहीं मिलाया जाता है किसमें? फालसा स्क्वैश में। किसमें? फालसा स्क्वैश में जो कि पोटेशियम मेटाबाइट सल्फाइड नहीं मिला जाता है। बाकी नींबू के रस में, अमरूद के रस में और लेमन स्क्वैश में, इन सभी में मिलाया जाता है। याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिर्च में लाल रंग किसके द्वारा होता है? साथियों, आप सभी के एग्जाम में कौन से फसल का कौन सा रंग है और किसके कारण होता है, ये एग्जाम में मोस्ट इंपॉर्टेंट है, पूछा ही जाएगा। तो याद कर लीजिएगा, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि मिर्च में जो लाल रंग होता है वो किसके कारण होता है। तो किसके कारण होता है? कैप्सेथीन के कारण। किसके कारण? कैप्सेथीन के कारण। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मूली में तीखापन किसके कारण होता है? मूली आप लोग खाते होंगे तो उसमें तीखापन होता है, तो किसके कारण होता है? आइसोथायोसाइनेट के कारण। किसके कारण? आइसोथायोसाइनेट के कारण। याद रखिएगा, ये दोनों क्वेश्चन मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में अनिषेक फलित आम की प्रथम प्रजाति सिंधु विकसित की गई। जो आम में अनिषेक फलित आम की प्रथम प्रजाति सिंधु है वो किसके द्वारा विकसित की गई है? तो किसके द्वारा? कोंकण कृषि विद्यापीठ डोपली महाराष्ट्र के द्वारा। किसके द्वारा? कोंकण कृषि विद्यापीठ डोपली महाराष्ट्र के द्वारा। और साथियों, इससे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट और नोट कर लीजिएगा, जो आम की सिंधु प्रजाति है वो सीडलेस है। क्या है? वो सीडलेस है आम की सिंधु प्रजाति। और इसके सीड का वेट कितना होता है? तो ये भी याद रखिएगा, सात ग्राम होता है। इसके सीड का वेट कितना होता है? सात ग्राम होता है। तो ये तीन क्वेश्चन याद रखिएगा, तीनों में से एक आपके एग्जाम में देखने को मिल सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रोटीन प्रचुर कंदीय फसल है। प्रोटीन प्रचुर कंदीय फसल क्या है? तो याद रखिएगा सुथनी। सुथनी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्रॉप है कि प्रोटीन प्रचुर कंदीय फसल है सुथनी है, जिसमें देखिए तीन प्रतिशत प्रोटीन पाया जाता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मोज़ेक रोग किसके द्वारा होता है? इंपॉर्टेंट डिजीज़ है साथियों, प्लांट पैथोलॉजी में देखिए डिजीज़ से भी एक क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में पूछे जाएंगे और इंटोमोलॉजी में भी एक क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम में पूछे जाएंगे। तो याद रखिएगा, मोज़ेक रोग किसके द्वारा फैलता है? तो किसके द्वारा? वायरस के द्वारा। किसके द्वारा? वायरस के द्वारा मोज़ेक रोग फैलता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सा मृदा कटाव नहीं करता है? इन चारों में से आपको बताना है कि कौन सा एक ऐसा है जो मृदा कटाव नहीं करता है। तो कौन नहीं करता है? सोड कल्चर। सोड कल्चर जो होता है वो मृदा कटाव नहीं करता है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूजी फ्लाई परजीवी है। यूजी फ्लाई जो है कि किसका परजीवी है? तो रेशम के कीड़ा की।
रेशम के कीट का जो कि परजीवी है यूजी फ्लाई, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन परपरागित फसल है? बताना है कि कौन सा क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है। तो कौन सा है? फूल गोभी। फूल गोभी जो कि क्रॉस पॉलिनेटेड क्रॉप है। तो साथियों ऐसे क्वेश्चन में देखिए आपको दो तीन क्वेश्चन लर्न हो जाते हैं। जैसे यहाँ पे पूछ दिया है कि निम्नांकित में से कौन परपरागित फसल है, तो आप सभी को पता है कि फूल गोभी जो कि परपरागित है यानी कि क्रॉस पॉलिनेटेड है, यानी कि जो बच गया वो सेल्फ पॉलिनेटेड है। ग्राउंडनट, टोमेटो और मिर्च, ये तीनों जो है कि सेल्फ पॉलिनेटेड फसल हो जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नांकित में से कौन सी तकनीकी प्रसार की आकर्षक विधि है? देखिए एक टेंशन का क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है कि इन चारों में से आपको बताना है कि तकनीकी प्रसार की आकर्षक विधि कौन सी है। तो कौन सी होती है? प्रदर्शनी। कौन सी होती है? प्रदर्शनी। जाहिर सी बात है कहीं भी प्रदर्शनी लगा होता है वो आप सभी के लिए आकर्षक होता है। प्रदर्शनी देख करके आप कोई भी सामान लेना चाहते हैं तो एक्सटेंशन का भी वही रूल है कि तकनीकी प्रसार का आकर्षक विधि क्या हो जाता है? प्रदर्शन हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दूरदर्शन, मेला, आकाशवाणी तथा प्रदर्शनी ये माध्यम हैं। किसके माध्यम हैं? जनसंचार के। किसके माध्यम हैं? जनसंचार के माध्यम हैं दूरदर्शन, मेला, आकाशवाणी तथा प्रदर्शनी माध्यम। साथियों ये भी एक्सटेंशन का क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मक्के की खड़ी फसल में तोरिया की बुआई है। मक्के की खड़ी फसल में तोरिया की बुआई क्या है? तो क्या है? रिले सस्यन है। क्या है? रिले सस्यन है। और कल के वीडियो में हमने आपको बताया था कि रिले सस्यन क्या होता है, एले सस्यन क्या होता है। यदि आपने वो वीडियो नहीं देखा है तो उसका लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, वहाँ से जाके आप उसको देख सकते हैं और अच्छे से समझ सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, किस तत्व की उपलब्धता जल प्लावित भूमि में कम हो जाती है? बात करते हैं किस तत्व की उपलब्धता जल प्लावित भूमि में कम हो जाती है, तो किस तत्व की उपलब्धता? जिंक की। आप सभी को पता होगा तराई क्षेत्रों में जो है कि जिंक की सबसे अधिक कमी पाई जाती है। और किस फसल में जिंक की कमी से खैरा रोग हो जाता है? तो धान की फसल में जिंक की कमी से धान का खैरा रोग हो जाता है। और धान के खैरा रोग का जो है कि पता किसने लगाया था? वाई एल नैने ने। याद रखिएगा, ऐसे भी पॉइंट्स मोस्ट इंपॉर्टेंट हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, लवणी क्षारीय मृदाएँ सामान्यतः पाई जाती हैं। जो लवणी क्षारीय मृदाएँ होती हैं वो सामान्यतः शुष्क क्षेत्र में पाई जाती हैं। कहाँ पाई जाती हैं? शुष्क क्षेत्र में पाई जाती हैं। ये भी क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाली विधि से बोई गई गन्ने की नाली की गहराई रखी जाती है। जब शुगर केन की सोइंग होती है तो उस समय गन्ने में नाली की जो गहराई होती है वो कितना रखी जाती है? 20 से 25 सेंटीमीटर। कितना रखी जाती है? 20 से 25 सेंटीमीटर, जिससे जो है कि नाली विधि से गन्ने की बुआई करने में गन्ने के गिरने की संभावना नहीं रहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरसों के तेल में कड़ुआहट किस रसायन के कारण होती है? तो सरसों के तेल में जो कड़ुआहट होती है वो किसके कारण होती है? इरुसिक एसिड के कारण। किसके कारण? इरुसिक एसिड के कारण। साथियों, जब सरसों की पेराई होती है वहाँ पे जाएंगे, जब ऑयल निकलता है वहाँ पे खड़े रहेंगे तो थोड़ा कड़वाहट लगता है और आँख को भी थोड़ा जलन होता है। वो किसके कारण? इरुसिक एसिड के कारण ही। तो ऐसे ही रिलेट करेंगे क्वेश्चन आपको कभी भूलेगा ही नहीं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित फसलों में से किसे उस खेत में नहीं लेना चाहिए जहां बैगन की फसल पिछले मौसम में जीवाणु अंगमारी से बुरी तरह नष्ट हो चुकी है? तो किस फसल को नहीं लेना चाहिए? टोमेटो को। किसको? टमाटर को नहीं लेना चाहिए। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है, ऑपरेशन फ्लड कार्यक्रम का संबंध है। जो ऑपरेशन फ्लड है उसका संबंध किससे है? दूध आपूर्ति में बढ़ाने से। ऑपरेशन फ्लड का जो है कि कार्यक्रम संबंध है किससे? दूध आपूर्ति में उत्पादन बढ़ाने से। बात करें ऑपरेशन फ्लड की, ऑपरेशन फ्लड के जो कि जनक कौन थे? वर्गीज कुरियन। कौन थे? वर्गीज कुरियन, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बीज का वास्तविक गुण निर्धारित किया जाता है। जो बीज का जो वास्तविक गुण होता है वो निर्धारित किया जाता है किसके द्वारा? तो किसके द्वारा निर्धारित किया जाता है? शुद्धता प्लस अंकुरण द्वारा। जो बीज की शुद्धता होती है और अंकुरण होता है उसके द्वारा बीज की जो है कि शुद्धता प्रतिशत ज्ञात की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पीएसबी द्वारा मृदा की उर्वरता में सुधार होता है क्योंकि वह क्या है? क्या है? मृदा में स्थित फास्फोरस की उपलब्धता को बढ़ाता है। जो पीएसबी होता है वो मृदा में स्थित फास्फोरस की उपलब्धता को बढ़ाता है। बात करें पीएसबी के फुल फॉर्म की, तो क्या फुल फॉर्म होता है? फास्फोरस घुलनशील बैक्टीरिया, जो क्या करती है? मृदा में स्थित फास्फोरस को उपलब्धता बढ़ाती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, बाजार का नियंत्रण किया जाता है। ये साथियों इकोनॉमिक्स का क्वेश्चन है कि बाजार का नियंत्रण किसके द्वारा किया जाता है? तो किसके द्वारा? विपणन एवं निरीक्षण निदेशालय के द्वारा। किसके द्वारा? विपणन एवं निरीक्षण निदेशालय के द्वारा।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, कृषि के लिए वही मृदाएं सर्वोत्तम हैं जिनका पीएच मान। साथियों इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो भी क्रॉप आप पढ़ेंगे उसमें ये आपको जरूर पढ़ना पड़ेगा कि सॉइल पीएच उस क्रॉप के लिए क्या होता है। तो यहाँ बात किया है लगभग सभी क्रॉप्स के लिए कि कृषि के लिए वही मृदाएं सर्वोत्तम हैं जिनका पीएच कितना होना चाहिए, छः से सात के बीच होना चाहिए। कितना होना चाहिए? छः से सात के बीच होना चाहिए, जिससे कि मृदा न तो अम्लीय हो और ना ही क्षारीय हो, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, आलू में कंद बनने के लिए उपयुक्त तापक्रम है। आलू में जो ट्यूबर फॉर्मेशन होता है वो किस टेम्परेचर पे जो कि बहुत ही बेस्ट होता है? तो याद रखिएगा अट्ठारह से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड पे। कितना? अट्ठारह से पंद्रह डिग्री सेंटीग्रेड पे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पौधों के जीवन के लिए आवश्यक तत्वों की संख्या है। पौधों के जीवन के लिए आवश्यक तत्वों की संख्या कितनी होती है? सत्रह होती है। और ये कॉन्सेप्ट किसने दिया था? आर्नन एवं स्टाउट ने। तो आर्नन एवं स्टाउट ने जो कॉन्सेप्ट दिया था उसमें जो है कि सोलह एलिमेंट्स को आवश्यक माना था, लेकिन एक अलग से जोड़ दिया गया निकिल। निकिल कौन सा है? सत्रहवां एलिमेंट है। इसलिए राइट आंसर ऑप्शन डी हो जाएगा कि पौधों के जीवन के लिए आवश्यक तत्वों की संख्या कितनी होती है? सत्रह होती है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पलवार मल्च के रूप में भूसा के उपयोग से मृदा तापमान को ग्रीष्म और ठंडे दोनों मौसमों में नियंत्रित किया जा सकता है, क्योंकि क्योंकि यह अवरोधी प्रभाव प्रदान करती है। क्या करती है? अवरोधी प्रभाव प्रदान करती है, यानी कि ग्रीष्म में न गर्मी नीचे आने देती है और ठंडी में न ठंड को नीचे आने देती है। ऐसे इस कॉन्सेप्ट को याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फास्फोरस को प्रमुख पोषक तत्व कहा जाता है, क्यों? क्योंकि यह जो कि पौधों द्वारा अपेक्षिता अधिक मात्रा में उपयोग किया जाता है। फास्फोरस को प्रमुख पोषक तत्व कहा जाता है क्योंकि पौधों द्वारा अपेक्षिता अधिक मात्रा में उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक औसत कार्य करने वाले व्यक्ति के संतुलित आहार में फल एवं सब्जियों की निम्न मात्रा संतुलित की गई है। कितनी मात्रा संतुलित की गई है? पचासी ग्राम फ्रूट और तीन सौ ग्राम सब्जी। कितना? पचासी ग्राम फल और तीन सौ ग्राम सब्जी, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कपास में बिनौला है। जो कपास होता है उसमें बिनौला कितना परसेंट होता है? पैंसठ से सत्तर प्रतिशत। अब यहाँ पे आप दो क्वेश्चन याद कर सकते हैं। कैसे? यदि कपास में बिनौला निकल गया पैंसठ से सत्तर परसेंट तो देखिए कॉटन कितना बचा, यानी कि तीस से पैंतीस परसेंट कॉटन बचा। तो इन दोनों को याद रखिए, एग्जाम में दोनों में से एक पूछा जा सकता है। अधोलिखित तापक्रम श्रेणियों में गेहूं के बीज के जमाव हेतु कौन सी उपयुक्त है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। यदि आप क्रॉप के बारे में पढ़ेंगे जिसमें गेहूं आता है तो गेहूं में जो बीज के जमाव के लिए कौन सी उपयुक्त होती है, तो कौन सी उपयुक्त होती है? 20 से 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर जो होता है गेहूं के सीड के लिए जमाव के लिए बहुत ही बेस्ट होता है। तो साथियों ये रहे आपकी एक से लेकर पचास तक के कृषि के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस जो कि आप सभी के आने वाले एग्जाम्स के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट हो जाती हैं। तो वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट करके फीडबैक जरूर दीजिएगा और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, क्योंकि मैं डेली आप सभी AGTA एस्पिरेंट्स के लिए डेली ऐसे ही रिवीजन क्लास लेकर के आता रहता हूँ।